जय हिंद दोस्तों, आज का staticgk में आपका स्वागत है। आज का आपका सबसे पहला जो टॉपिक वो है M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi का जन्म तमिलनाडु में हुआ है। इनको 1998 में भारत रत्न सम्मान मिला है। क्या मिला है? भारत रत्न। ठीक है, समझिएगा क्यों मिला है, इसके पीछे कारण है। किसी को खैरात में भारत रत्न नहीं मिलता। अभी भारत रत्न के बारे में समझाने वाले हैं, मेरी बात समझिएगा। ये पहली भारतीय महिला ऐसी थी जिन्होंने यूनाइटेड नेशन में जाकर के संगीत का कार्यक्रम रखे थे और वहां पर संगीत उन्होंने दिखाई थी, और इस वजह से इनको संगीत कलानिधि सम्मान तमिलनाडु यानी कर्नाटक की तरफ से दिया गया था। ठीक है, संगीत कलानिधि सम्मान और 1998 में भारत रत्न। तो इस वजह से पंडित नेहरू इनको संगीत की रानी और लता मंगेशकर मंगेशकर इसको तपस्विनी कहती है। क्वेश्चन पूछ देगा कि तप भारत की तपस्विनी किसे कहा जाता है, तो आंसर लिखना होगा एम एस सुब्बुलक्ष्मी। हमारे पास भी अगर एम एस बहुत फेमस है, एम एस धोनी, लेकिन यहां पर फेमस कौन है? एम एस सुब्बुलक्ष्मी। ये एम एस वाले लोग बहुत फेमस होते हैं अक्सर, ठीक है। खैर, तो ये एम एस सुब्बुलक्ष्मी बहुत फेमस है किस क्षेत्र में? गायकी के क्षेत्र में, जिनको उन्नीस सौ अंठानवे भारत रत्न पुरस्कार मिला। पंडित नेहरू इनको संगीत की रानी तथा लता मंगेशकर को तपस्विनी कह के बुलाती हैं, बुलाती थी। ये पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने यूनाइटेड नेशन में जाकर के अपना कार्यक्रम दिखाया था। उसके बाद समझिए, ये भारत रत्न जो है, भारत रत्न इनको कब मिला? 1998 में। बाद 1999 में किनको मिला? तो पंडित रविशंकर को मिला था। वो दूसरे ऐसे थे जिनको भारत रत्न मिला था। फिर आपको मिल गया 2001 में ही, देखिए लता मंगेशकर को मिला है। 2001 में लता मंगेशकर को भारत रत्न मिला है, ठीक है। अब ये भारत रत्न, भारत रत्न जो हुआ, इसका स्थापना जो है वो 2 जनवरी 1954 को, 2 जनवरी 1954 की इसकी स्थापना किया गया था। यह भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, ठीक है। और इसके लिए कोई धनराशि नहीं दिया जाता है कि आप इसको प्राप्त कर लेंगे तो आपको बहुत सारा रुपया पैसा मिलेगा, बिल्कुल नहीं। यह रुपया पैसा से कहीं बढ़ करके होता है। जिस किसी को ये मिलता है वो समझिएगा कि उसे इंद्र का सिंहासन मिल गया हो, है कि नहीं। जैसे कैसे आपको इस, अगर ये आपको दिए दिया जाएगा, ये पीपल के पत्ते के पत्ता में ही इसका डिजाइन होता है, पीपल का पत्ता, और उसमें देवनागरी में लिखा जा, लिखा गया होता है। अब ये भारत रत्न जिसको मिल जाता है उसको V V I P, V V I P very very important person के तहत इसको रखा जाता है। एयर इंडिया का जिस किसी भी देश में ये नागरिक जिनको जिनको भारत रत्न मिलता है, जिस किसी भी देश में ये घूमना चाहे वो घूम सकते हैं, वो भी फर्स्ट क्लास श्रेणी में, फर्स्ट क्लास में घूम सकते हैं। एयर इंडिया का कोई भी जहाज हो उस पर ये बैठ करके जा सकते हैं। उसके ऊपर अगर ये कहीं रेल से यानी कि रेलवे से कहीं ये जाते हैं तो इनको फर्स्ट क्लास का श्रेणी दिया जाता है। उसके ऊपर से इनको बहुत सारे, इनको टैक्स में छूट दिया जाता है। दूसरी बात यह है, इनको अगर ये विदेश जाते हैं तो विदेश में इसको दामाद की तरह रखा जाता है। वहां का भारत का जो भी वहां पर I P I F S होंगे, इन, इन माने कि विदेशी दूतावास होंगे, वो इनको जितना सुविधा इनको प्रदान करेंगे वो दूसरे किसी को प्रदान नहीं करेंगे। उसके ऊपर अगर ये किसी राज्य में जाते हैं तो ये आप समझिए अगर जिस राज्य में जा रहे हैं तो उस राज्य के दामाद बराबर हो गए, उनको फुल टॉपम टॉप वेराइटी हर एक प्रकार से मान सम्मान, उनको नेता वगैरह तो पूछ पूछ के खिलाना पड़े, आप ये खाएंगे, आप ये खाएंगे, आप ये पहने, इस प्रकार का। कहने मतलब ये तो नहीं माने कि ये सब का तो कमी नहीं है, लेकिन और भी जो सुख सुविधाएं हैं भारत रत्न प्राप्त करने वालों को ये सुविधा दी जाती है। तो बोलिए, जो आपको इज्जत इतना बड़ा मिल रहा है और इतना सारा टैक्स में छूट मिल रहा है, क्या ये पैसे से कम है? बिल्कुल भी नहीं। आप क्या सोच रहे हैं आपको मिलेगा? तो उसके लिए आपको <laughs> काम करना पड़ेगा। इसको आप ये कहाँ कहाँ दिया जाता है? कला के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में, सोशल सर्विसेज के क्षेत्र में और लिटरेचर के क्षेत्र में इसको दिया जाता है। जो जो मैं आपको कह रहा हूं वो आपको लिखना जरूर चाहिए, क्योंकि ये बराबर पूछते रहता है और इतना बड़ा सर्वोच्च सम्मान है, किसी भी देश का ये पहला सम्मान होता है, तो आपको क्या लिखना नहीं चाहिए? बिल्कुल लिखना चाहिए। ठीक है, आइए बात आगे ध्यान दीजिए। तो ये भारत र-, देखिए भारत रत्न के ऊपर हम ब-, एक अलग से वीडियो बनाएंगे, अगर आप लोग को जरूरत हो तो आप हमें कमेंट में जरूर बता देना, ठीक है, मैं फिर आपको बताऊंगा। अब देखिए यहां तो हम लोग क्या पढ़े, एकदम स्वर्ग पढ़े, है ना। अब दूसरा नंबर देखिए एम एफ हुसैन, ये कभी कभी एग्जाम में पूछ देता है। एम एस हुसैन जो है आपके चित्रकार से, चित्रकारी है, है ना, आर्टिस्ट है ये। ये भाई साहब नरक है। नरक कैसे है? ये महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ, ये, अ, पंढरपुर में इनका जन्म हुआ, पंढरपुर महाराष्ट्र में जन्म हुआ है। ये विवाद इनके ऊपर इतना कंट्रोवर्सी हुआ है क्योंकि इन्होंने क्या बनाया, भारत माता का एक गंदा पेंटिंग बनाया था। मैं आपको पेंटिंग नहीं दिखा सकता, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप गूगल में जाकर चेक कर सकते हैं। इतना भद्दा भद्दा इन्होंने पेंटिंग बनाया जिसकी वजह से इनको देश से बाहर भागना पड़ गया। अब आपके माता के ऊपर, हमारी माता आपके माता से भी बढ़कर के आपकी भारत माता होती है। अगर इस माता के ऊपर कोई अगर इस प्रकार से गंदा टिप्पणी भी कर दे तो हमें बर्दाश्त नहीं। तो ये भाई साहब ने क्या किया, इसके ऊपर पेंटिंग बना दिए। इन, इन जैसे निर्लज लोगों के लिए और क्या कहा जा सकता। खैर आगे बात करते हैं, इसको कभी-कभी पूछ देता है, लेकिन हालांकि इसको पूछना नहीं चाहिए और पूछना भी नहीं चाहिए, हंड्रेड परसेंट है। तीसरा नंबर पर आपके यामिनी कृष्णमूर्ति। देखिए यामिनी कृष्णमूर्ति आपके भरतनाट्यम में ज्यादा पारंगत है, लेकिन उसके ऊपर कुचिपुड़ी में भी इनका बहुत अधिक दिलचस्पी रहा है, तो भरतनाट्यम में इनको बहुत अधिक प्रसिद्धि मिला हुआ है। ये सभी के बारे में मैंने वीडियो बना दिया है कि भरतनाट्य शास्त्र कला जो भी कुछ है मैंने पह-, पहले staticgk में डाल दिया, आप वहां जाकर के देख सकते हैं। तो देखिए यामिनी कृष्णमूर्ति के बारे में क्या पूछता है, इनका किताब लिखा हुआ है a passion for a dance, a passion for a dance, तो इनके बारे में लिखा गया, ये इन्होंने किताब लिखा a passion for a dance, ये बुक इनका लिखा हुआ है, इनका बायोग्राफी है। फिर देखिए पंडित <clears throat> Jasraj, पंडित जसराज जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसको आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, ठीक है। पंडित, अ, यशराज, जसराज जो आपके हिसार के हैं, हिसार यानी हरियाणा है ना, हिसार हरियाणा, हा से हिसार, हा से हरियाणा, तो ये आपके हरियाणा से है।
और ये आपके मेवाती घराने से आते हैं। कहां से आते हैं? मेवाती घराने से आते हैं, ठीक है। ये संगीतकार हैं आपको। देखिए इनको उपलब्धि क्या मिला है, इनको बहुत बड़ा उपलब्धि मिला है दोस्तों, मेरी बात समझो। आईएयू यानी international international astronomy union, international astronomy union, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ। ये जो अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ है वो 11 नवंबर 2006 को, 11 नवंबर 2006 को एक हीन ग्रह का खोज किया गया था। उस हीन ग्रह का कोड था, देखिए VP thirty two, VP thirty two. ग्यारह नवंबर 2006 को एक ग्रह खोजा गया, हीन ग्रह, इसका, इसका कोड था VP thirty thirty two. इसके ऊपर इस, इसी का नाम यशराज, पंडित यशराज दे दिया गया। ये इन्होंने इतना माहिर, 80 साल इन्होंने भारतीय संगीत शास्त्र में इन्होंने ध्यान दिया, इन्होंने योगदान दिया। इसके वजह से अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ जो है यानी international international astronomy union जो है, इसी के नाम के ऊपर ये ग्रह को जो है इसका नाम दे दिया, यानी पंडित जसराज आपका ये या फिर हिंद ग्रह का ये, तो हिंद ग्रह आपको मिलेगा नहीं, पंडित जसराज ग्रह मिलेगा आपको। बात समझ पा रहे कि नहीं? तो ये इनका बहुत बड़ी उपलब्धि थी, 2006 में इनको दिया गया था, ठीक है। उसके बाद पांचवा आपके आखिरी में बताऊंगा क्योंकि समय काफी हो गया है। पांचवा आपका सत्यजीत रे। सत्यजीत रे आपके कोलकाता के हैं और ये फिल्म निर्माता डायरेक्टर है यानी कि, और ये इनको बहुत बड़ा बड़ा अवार्ड मिला है। मैं आपको वही सब यहां पर बताऊंगा जो बहुत बड़े प्रसिद्धि अपने क्षेत्र में रखे हैं, अदरवाइज मैं आपको सब कुछ नहीं बताऊंगा। ये जो लोग आ गए, आप कहिएगा कि मैं दीपिका पादुकोण में बनाऊं, नहीं ना, समझ में आ रहे कि नहीं? रणवीर सिंह के बारे में नहीं पूछेगा भी नहीं, समझ में आ रहे कि नहीं? ये लोग नंगा नंगा तस्वीर खिंचवा करके बॉलीवुड को गंदा करने वाले सब लोग हैं। इन लोग को, इन लोग से क्या उम्मीद किया जा सकता है कि ये अब सामाजिक अपना योगदान दिए हैं, है ना। तो देखिए सत्यजीत रे, सत्यजीत रे क्या है? फिल्म निर्माता है। क्या है? फिल्म निर्माता। इनको life time achievement award Oscar मिला है 1992 में। जी हाँ, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 1992 में प्रदान किया गया है। और प्लस इन्हीं साल यानी 1992 में ही इसको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो ये अगर ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं होता तो इनको एक ही बार में इनको दोनों अवार्ड दिया जाता नहीं ना। तो देखिए ये सभी जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं बता दूं क्वेश्चन ये वाला और ये एम एस सुब्बुलक्ष्मी के बारे में tgt, ssc और आरआरबी में कई बार पूछा गया है। बाकी ये आपको नहीं पूछ सकता, लेकिन पहले पूछता था इसलिए मैंने आपको बता दिया। यामिनी कृष्णमूर्ति हो गए, पंडित जसराज हो गए, या फिर ये आपके सत्यजीत रे हो गए, इनके बारे में लगभग बार में क्वेश्चन पूछा जाता है। हो सकता है आपका भी एग्जाम में काम आ जाए। और फिलहाल इतना ही, थैंक यू सो मच. इसके बाद मैं अभी जस्ट वीडियो अपलोड करने वाला हूं आपके जैन धर्म में झारखंड में बवाल क्यों मच रहा है इसके पीछे, तो अभी आप इसको पढ़ाई करें, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। थैंक यू सो मच, जय हिंद, नमस्कार।